संद्य, संध्य मतलब होता है संधी, संधी मतलब होता है जोर, मिला, इसकी परिवासा होने के संधी की, दो बर्वों के मेल से पुत्पन होने बारे दिकार या परिवर्तरिकों संधी करते हैं उन्हां देख लेगे संधी किसे करते हैं दो बारों के मिल से उत्पर होने बारे भीकार या परिमत परिकुबत लाग तो संधी कहते हैं जैसे नर जोर इंद्रः नरंद्रः नरंद्रः का संधी पीछे नरंद्रः कोई कहे कि नरंद्रः का संधी पीछे क्या होगा तो बोले कि नर जोर इंद्रः नरंद्रः जग जिस्ता का संधी में जिर्द क्या होगा तो जगत गोर विशा जग निशा संधी के कितने वेद होते हैं तो त्यारे गाव धाल से संधी के तीन प्रकार होते हैं संधी के तीन वेद होते हैं और तो स्वर संधी, बेंजर संधी, पिसर संधी थीजान से संदी के ठीले गोते हैं सुर संदी, पेंजर संदी, पिसारी संदी किसे करते हैं ? जब दो स्वरों के मेल से कोई भीकार या पनगाते हैं तो वह सुर संदी करता है जैसे सुर्जा, जोर्फुदियाifer इसी तरफ सद्दा, छोर, ए ayr इसी तरफ ए तげखमक , कजीदियाबि . सुर्फदिक के उदालन है दूसा विसर्फ संदिक के पाद़े हम आपको ? बता रहे हैं विसर्ग संदी जब विसर्गों के बार या जब विसर्गों के बार स्वारियागेंजर आने पर कोई विकारिक पन होता है तो वर विसर्ग संदी कहलाता है जैसे नमस्ते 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 ये नमस्ते आसनिर इचे लुआ तता जोल चोग, क्या बड़ेगा ततस्त इसी तर भांत्रभी भानू जोल भानू जोल अपी भानू रपी सोया, سो, सौह, जो, अयम, स्वेया इस तरह से हम जो वानाएं विसर्ług संदी के भारे के उसको परिवासा उसकी परिवासा होगी विसर्ग संदी के से क aquela ते हैं तो विसर्ग संदी की परिवासा लिखेंगे जब विसर्गों के भार स्वारीय, ब्यनजर, आने पर लिए स्वार संदी के ज़ेथ, स्वार संदी के कणि भेद होते हैं और साथ, फॉरा संदी, जोनी संदी, बिर्धी संदी, यार संदी, अंधी संदी उन्हें समझ लिए स्वार संधी के कितने भेद होते हैं स्वार संधी के पांच प्रवखेद होते हैं पहला दिर्ग संधी, गुन संधी, ब्रधी संधी, यन संधी, अयादी संधी अब प्रस्त भेगा कि दिर्ग संधी किसे करते हैं ध्यान से समझे के यली ओ, आ, हर्सी, द्रिगी, हर्शू, द्रिगू, तथारी के बार समान स्वर, आये तो उनके अस्थान पर द्रिग, आ, द्रिगी, द्रिगू, तथारी से सरह जाता है, यानि बच जाता है, यहां द्रिग संधी कलाती है, यह क्या कलाती है, द्रिग संधी ड़ाती है। अर्थात हम इसे ऐसे भी समझ सकते हैं जैसे OR कवमा करने अ और झोल और जोल और बराबर क्या मनेगा आप इससी तरह हरशु दिर्गु जोल भरशु दिर्गु या बनेगा दिर्गु इस तरह से हम दिर्टी संदी के बारे में और उदाहरन से समझ सकते हैं जैसे औ, जोर, औ, बराबर, क्या बनेगा? आ, इसका उदाहरन, जैसे दी, जोर, अंकर, क्या संदी विचेत किसका होगा? दिनांकर, इसी तरह तवायम, तम, जोर, अयम, तवायम इसी तरह नायम का संदी वी छेद बनीगा नौ जोर अयम नायम ममायम ममायम मम जोर अयम अब दूसा उदाबराण से समझे औ जोर आ औ रहेगा जोर आ क्या उचारा लाएगा आ जैसे आपको बहुत ही सिंपल सारवाराण कुस्तकालिया सब्द का संदी वी छेद अगर करना पड़े तो कुस्तक जोर आलया बोलेंगे कुस्तक जोर आलया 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 नहीं करके दूफू बगर में उसके बिंदू जो भी सर्थ काचिब बताएगा वो दे देंगे तो कुस्तक जोर आलया इस तरह कुस्तक जोर आलया ममा देसर ममा देसर का संदी वी छेद होगा मम जोर आ देसर इसी तरह हिम आलया का संदी वी छेद बनाएगे तो हिम जोर आलया हिम आलया तथायम का संदी वी छेद अगर करना परे तो तफा, जोर, अयम, यानि और जोर, आ बरावर, आ की मात्रा आती है, आ का वुचारण होता है। अब हमकिसा उडारण से समखेंगे आ, जोर, औ, आ, जोर, औ, प्रोनांसिय से वुचारण क्या आएगा? जैसे विद्यार्थी का संदी विच्छे क्या होगा विद्या जोड अर्थी विद्यार्थी इसी तरह उसी त्रह पर उसी तरह के उदारने से से वा जोड अर्थी सेवार्थी तथा जोर अयम क्या बनेगा तथायम इसी तरह यथार्थं सब्द का सल्दी विछे लोगा यथा जोर अर्थं इस तरह से आपको तीसा और उदा बर्शा रहा हूं ध्यान देंगे आ जोर आ आ जोर आ बराबर उच्चार लाएगा आ जैसे महानन दह बोलेंगे महानन कैसे मौ गुआ कर हा नौ नौदो संजु विशर इसको दिखा जाता इस तरह से और बोला जाएगा महानन सुद्ध सुद्ध कोई भासा चाहे वो हिंदी हो संस्किर्ट हो या अरे जी हो उसमें भी अगर हम ब्याकरण पढ़ते हैं तो सुद्ध सुद्ध बोलना लिखना पढ़ना सिखने के लिए ब्याकरण की जानकारी ब्याकरण का ज्यान लेते हैं इसलिए थोड़ी सुद्धता पर जरू धान देंगें जैसे हम बता रहे थे महानंद या सन्दी बीचे महानंद यह इसी तरह सदा है सदानंद इसी तरह सदानंद आपको इन या और विद्यालेया बिद्यालेय Spencer और बुद्यालेया बिद्या नंद्याराозि का संदी बिद्यालेयस Saq이고 संदी भी छेर करते हैं तो चिकित्सा जोर आलेया चिकित्सा जहां इलाज किया जाता है चिकित्सा और जोर आलेया चिकित्सा आलेया वह अस्थान वह जगर जहां पर क्या किया जाता है त्रिक्मेंट इलाज किया जाता है चिकत्सा आलेया कहा सब्दाता है और इसकार कोता है जहां चिक्सा की जादे इलाज किया जाता है इस तरह से आपको हम चिक्सार्य का संदी निचेर बता दिये अब हुँ उन्हें गुसा उदावर्ण पर गौर करेंगे तो हरसी जोर हरसी हरसी जोर हरसी के मिलने से यहां पर बनेगा द्रगी तो यहां पर इसके जिए क्या कहा है। जैसे कविंद्रा का संदी मिचे बिचे जाए गार्पर ना परे। कविंद्रा सन्दो कोैसे हो कैसे ? पढ़ा जाएगा कविंद्र, लिखते हैं कौभ, वादर्गी का, नौद और और संजुत, बिसारग, कविंद्र, तो हम कैसे बोलेंगे, इसका संदिक्षे कैसे करेंगे, तो कभी, कौभ, वादर्गी का, कभी, जोर इंद्र, बराबर क्या हो जाएगा, कविंद्र, इसी तरह मुनिंद्र, मुनिंद्र सब जो लिखते हैं, महरसुकार, नौदर्गी का, नौद और और संजुत, बिसारग, मुनिंद्र, मुनिंद्र का संदिक्षे करेंगे, तो कैसे बनाएगे, मुनिंद्र, मुनिंद्र, इसी तरह, और मुनिच्छा, मुनिच्छा सब कैसे, तो महरस लिखते हैं मुनिच्छा और मुनी जोर मुनी जोर क्या होता है तो मुनी जोर इच्छा अगर हमको अपीदम अपीदम सब्सक्राइब नाम है तो अपादर्गीकार दौ मौहलन यहां लेखें लिए कि अपीदम हमनी भाय होते हैं ओपादर्गीकार लेकिं दौर्गीकार किस चीज़ में पड़िवर्तित हो जाती है बदल जाती है किस चीज़ में तो हर सी कारी है तो अपिद्रा का संधी बिच्छेद होगा अपी जोर दम अपी जोर दम इस तरह से हम कुछ नियम को आपको बताएं हैं उनको अपने पाधिकुस्तक में अगर देखेंगे तो आपके मनमस्तस में यहाबाद ध्यान आएगा और आपको सिखने में समझने में संधी बिच्छे संधे चेप्टर अच्छा लगेगा और अभ्यास करेंगे तो आभी जाएगा